स्वागात है हमारा यूट्व चैनल अट हो में आज अम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप सिंपल सा स्पिरीज चेस्टिंग लेम कैसे बना सकते हैं तो हमें यह सिंपल सा सी्टेस्टिंग बनाने से पहले मैं उसका सर्कृट डायाग्राम को समझता हैं और आपको इस वीडियो को पहले से लेकर अंततर चरूर देखिए ताकि आप पूरे वीडियो को समझ सेके से डायाग्राम और ट्रैक्टिकल दोनों देखिए ताकि आप इस वीडियो को अच्छे तरह से समझ सेके तो चलिए हम पइले डायग्राप में समझ लेते हैं להन्य आप देख सकते हैं तोछ न्यूट्र का वायर है ये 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 लाइन का वायर जो इससे अप्लाइण हम श्यूट्र में हम दुन वायर को कर falls सब्सक्राइब का सब्सक्राइब तो हम जो लाएन आएगा सुल्च से होका हम इसे फाइपिन सोगेट का फेज में जोड़ेंगे जोड़कर एक वायर पहाँ बिताते हैं दूसरा है न्यूटल न्यूटल को हम सीथा लाएंगे न्यूटल को सीथा लाएंगे जोड़कर दो पाइपिन सोगेट का जो न्यूटल का हिस्से है इस नूटल में जोड़ेंगे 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 तो हम न्यूटल को बार एक बाल्ब में जोड़ दिये और यह फेज बाल बार जो बाल में जाएगा इसके बाल्ब गलोगा था हम इंग वायर बाहर लिकल लिया और फाइपिन स्वेट से जो फेज की कनेक्शन आ रहा था इसे बाहर दिया इन दोनों को जोलने से हमारा कि हमने सर्की डाइगरम समझ दिया है यह पिससे के बारे में प्रेक्टिकल में बताएंगी है और यह सज्टीडव में इक सीरीज टेस्टिंग लेव आपको बनाता दिखाएंगे तो चल्यें दूस्तों आगे बढ़ते हो तो चलिए दूसतों हम पहले डायगरम को समझ दि प्रैक्टिकल हम इस बोड को बनाएंगे तो सबसे पहले एक 4-7 का बोर ले लिए है इस बोर्ड में स्वीच और सुकेट को लगाने के लिए जगों को काटना पड़ता है अब देख सेकते बोर 4-7 का बोर है और अब हमें एक 5-pin सौकेट की जड़ता 5-pin सौकेट ले लिया है और एक सिंगल कूर सिंगल कूर स्वीच स्वीचिंग का काम में आएगा और एक होल्डर जो आपको जड़त है क्योंकि होल्डर में ही बोल लगाकर आप चेक कर सकते हैं इसके अलावा एक 2-pin प्लक और 2-4 लेना परेगा क्योंकि इस बोर्ड में एलेक्रिक सप्लाइच देने के लिए आपको वायर से देना परेगा इसलिए आपको इन 4 मिटर वायर की जरूरत है तो इन सब चीजों का ज़रूरत है एक बोर्ड एक सौकेट एक स्वीच एक कुपिन प्लाग और वायर और एक कि सब चीजों के जवरत है एक स्वीच टेस्टिंग लेम बनने के हूग तो हम आफको बताते है कि एक सुीच को इस जग़ाप लगाने के लिए हमे एक स्वीच के हिसाब से नंद रिसाब से काटना होगा है रशजी अभी से मैने डाग दे निया इस डाग के अनुसार ही हम के बीच में बोड के बीच में स्विच के स्विच का जो हिस्षा बोड में जाएगा उस साड़ा पर मैंने बोड के अंदर अब हम बोड को अच्छी तरह से स्विज और सॉकेट होल्डर लगा कर सेट कर लेते हैं के बीच में स्विच के बीच में स्विच कर लेते हैं के बीच में स्विच कर लेते हैं के बीच में स्विच कर लेते हैं की ब fram肌 रभा फब में पस्पाभ में स्विच करते हैं कि बीच कर लेते हैं कि देड़ रहां झाल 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 झाल